इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है आपको बता दे बिहार के मुखमंती नितीश कुमार ने जो है समिक्षा बैठक की है आपको बता दे समिक्षा बैठक में अधिकारियों के साथ जो है दिशा निर्देश दिया है बिहार के मुखमंती नितीश कुमार ने वहीं आपको बता अलेकि आप बंबारी हुई और इसको लेकर बिहार के मुकमंती नितीश कुमार ने उच्छ अस्तरिये समिक्छा बैठक की है अधिकारियों के साथ वहीं आपको बता दे कि बिहार के अपर मुक्सची अमिर सुभानी और पुलिस महानिदेशक आरिस भठी के साथ वहीं बिहार सरीफ और सासाराम में रामनौमी जुलिस के दौरान घटनाओं को लेकर बिहार के मुकमंती नितीश कुमार ने उच्छ अस्तरिये समिक्छा बैठक की है और नौ बिंद्यों पर अधिकारियों को दिशा निर्देश दिया है पहला है पुलिस और प्रशासन पुरी तरीके स साथ बनाये रखे वहीं उपद्रीवियों की पहचान कर उन पर सक्त से सक्त कारवाई करे और किसी भी प्रस्तिती में कोई भी गरबड़ी ना कर पाए इस पर नजर रखे वहीं विधी विवस्था पूरी तरीके से मेंटेन रखें अफवाव फैलाने वाले पर नजर रखे मुक सचीव और पूलिस महा निदेशक सभी जिला के जिला अधिकारी एवं पूलिस महा निदेशक अधिक्छक से वीडियो कंफरेंसिंग के माध्यम से अविलम वारता कर उनकी स्तिती के पूरी जानकारी लें वहीं प्रेस वारता कर मीडिया को जानकारी दें वहीं ताकि अफ़ाफ एलाने वाले पर भ्रहमित कर ना कर पाए वहीं बियार के मुकमंति नितिशकुमार ने ये तमाम बिंद्यों पर अपने अधिकाडियों को दिशा निर्देश दे दिया वहीं आपको बता दे कि बियार के मुकमंति ने जो मिर्टक के परिजन हैं उनसे भी फोन पर बादचीत की है वहीं आपको बता दे कि जो लोग घायल हुए हैं और जिनके परिवार में मिर्टिव हुई है इस घटना में उनके परिजनों से बियार के मुकमंति नितिशकुमार ने बादचीत की है और पांच लाख रुपए मुअब जाद देने का घोशना बियार के और जिजीपी आरेस भटी से बैठक की अधिकारियों के साथ बैठक की पुलिस महा निदेशक के साथ और मुक्स अचीव अमिर सुभानी के साथ बैठक की और उसके बाद जो है मीडिया को जानकारी देने को अन्दिशा निर्देश तीदिया है मुकमंति ने कहा है कि मीडि आपको बता दे कि राम नौमी के दिन नालंदा और सासा राम में जो घटनाए घटी उसको लेकर बिहार के मुखमंतिरी ने बड़ा एक्षन लिया है और उचस्तरिये बैठक कर दिशा निर्देश दे दिया है और उनके परिजनों को 5 लाख रुपे मिर्तक के परिजनों को 5 लाख रुपे हैं कि घोष्णा भी बिहार के मुखमंतिरी ने कर दिया अपने सयोगी कैमरामेन अमित के साथ बने रहे दर्जी डियूस के लिए और देखते रहे दर्जी आशिरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते ह आशिरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स विट ओल मॉडर्न अमैनिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे नमबरों पर सम्पर